तो फ्रेंड्स आज मैं बात करने वाला हूँ डाबर का हनी के बारे में। सो Dabur Honey गाइस अगर बात करें ब्रांड्स में हनीज़ में तो one of the best brand है और मेरे हिसाब से। और अभी तक मैंने इससे टू बोतल यूज़ की है और डेफिनेटली इसमें द क्लेम किया गया है कि ये आपकी immunity को काफ़ी बेहतर करता है। मैं let me थोड़ी लिटिल बिट धूम या तो इसमें आपको प्रोटीन ज़ीरो ग्राम्स होगा, फैट ज़ीरो ग्राम्स होगा, कैल्शियम आपको मिल जाएगा थर्टी मिलीग्राम्स एंड कैलोरीज इसमें हो गई आपकी three twenty kilo calories per hundred grams, carbohydrate eighty grams and इसमें आपका शुगर बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। हंड्रेड परसेंट आपका इसमें हनी होगा, इसमें दावा किया गया है। और अगर आप इसे टेस्ट करेंगे तो डेफिनेटली आपको रियल हनी की तरह ही आपको दिखाई देगा। और काफ़ी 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 ब्रांड्स है हनीज़ के, और गाइस जितने भी मैंने अभी तक यूज़ किए उनमें से one of the best brand है। और इसमें यहाँ लिखा हुआ है हंड्रेड परसेंट प्योरिटी गारंटीड, लेकिन लिखने से कुछ नहीं होता, जब तक आप यूज़ नहीं करते तब तक आपको उसके बारे में पता नहीं चलता है। और ये वाला जो पैकेट है ये कितनी क्वांटिटी इसकी, तो ये 300 ग्राम्स का है और इसे मैंने परचेज़ किया है वन ट्वेंटी रुपीज़ में। एंड इसमें आपको टू फिफ्टी ग्राम्स का बेसिकली ये प्राइस है, लेकिन 50 ग्राम्स इसमें आपको एक्स्ट्रा मिलेगा। सो यहाँ आपको दिया गया है twenty percent extra. So yeah I think this is worth it, worth buying honey. And uh, I have been using this honey for one month and I have seen so much improvement. And uh, if you have a allergy cough as well guys, I will recommend you to, आपको करना क्या है, आपको सिंपली गर्म पानी में थोड़ा सा एक, एक, एक स्पून आपको लेना है हनी, एंड उसके साथ आप थोड़ा सा डाल सकते हैं लेमन, ठीक है, या फिर आप जिंजर यूज़ कर सकते हैं और लेमन। तो उसका मिक्सचर आप यूज़ करके आपकी जो एलर्जी है, कफ एलर्जी, उसको भी क्योर कर सकते हैं आसानी से। और आप डेली यूसेस के लिए भी यूज़ कर सकते हैं इसे। And it is also good for the heart as well. So heart disease से बचने के लिए भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो काफ़ी सारे फ़ायदे हैं इसके लिए इसके। And so thanks for watching, and this is my short review of Dabur honey, and thanks for watching. In the next video, till then bye bye.